नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपके जानकारी में होगा कि सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के मंत्री श्री नितिन गडकरी जी द्वारा लास्ट 18 मार्च को भारत सरकार की व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी की घोषणा की गई है। तो इस व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी की क्या विशेषताएं हैं, इसके क्या महत्वपूर्ण बिंदु हैं, यही बातें लेकर के मैं आज की इस वीडियो के थ्रू आपके सामने हाजिर हुआ हूं। तो दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले why this policy, कि भारत सरकार का व्यू पॉइंट क्या है कि क्यों ये पॉलिसी की आवश्यकता है। To scrap old vehicles which are creating pollutions and having high fuel consumption, to promote investment in motor vehicle sector and to promote employment generation. मैं आपको एक आइडिया देता हूं कि डेटा जो भारत सरकार ने यहां पर रिवील किया है कि भारत सरकार मानती है कि भारत में 20 साल से ज्यादा पुराने light motor vehicles, light motor vehicles जिसमें कार, जीप्स एक्सेट्रा शामिल हैं, इक्यावन लाख से ज्यादा के हैं। इसी प्रकार से दोस्तों ऐसे व्हीकल्स जो कि 15 साल से ज्यादा पुराने लाइट मोटर व्हीकल्स हैं उनकी संख्या भी लगभग 34 लाख प्लस की है। और कॉमर्शियल व्हीकल की अगर मैं बात करता हूं जो कि 15 साल से ज्यादा पुराने हैं तो लगभग 17 लाख कॉमर्शियल व्हीकल 15 साल से ज्यादा पुराने हैं। तो ये जो पुराने व्हीकल्स हैं कहीं ना कहीं इनका पॉल्यूशन लेवल ज़्यादा रहता है, फ्यूल एफिशिएंसी कम रहती है और इंडिया जैसे कंट्री में जहां पर हम बहुत कुछ इंपोर्टेड फ्यूल के ऊपर ही डिपेंडेंट हैं अपनी फ्यूल कंजम्पशन के लिए, तो ऐसी परिस्थिति में सर ये पॉलिसी पॉल्यूशन लेवल को कंट्रोल करने में, फ्यूल कंजम्पशन को कुछ हद तक नियंत्रित करने में भी कामयाब रह सकती है। साथ ही भारत सरकार का ये एस्टिमेट है कि लगभग 10,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट भारत में इस पॉलिसी की वजह से होगा और लगभग 35,000 नए जॉब्स इस पर्टिकुलर पॉलिसी की वजह से भारतवर्ष में क्रिएट होंगे। अब टेक्निकल बात पर आता हूं sir, which vehicles will be scrap? Commercial vehicles above 15 years of registration will be scrap. ये पॉलिसी ये कहती है कि 15 साल से पुराने कॉमर्शियल व्हीकल्स को सर स्क्रैप किया जाएगा और लाइट मोटर व्हीकल्स जो हैं, जो 20 साल से ज्यादा पुराने हैं, उनको भी स्क्रैप किया जाएगा। इसके एक्सेप्शन क्या है? Vintage cars and classic cars. तो इन दो कैटेगरीज को छोड़ दीजिए, 15 साल से पुराने कॉमर्शियल व्हीकल और 20 साल से पुराने कॉमर्शियल व्हीकल्स को सर स्क्रैप किया जाना प्रस्तावित है। अब यहां अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है sir, what will be the effective date of implementation? For light motor vehicles this policy will be applicable with effect from first of June 2024, यानी 1 जून 2024 से सर लाइट मोटर व्हीकल्स इस स्क्रैपेज पॉलिसी के कवरेज में आएंगे और कॉमर्शियल व्हीकल सर 1/4/2023 से इस पर्टिकुलर पॉलिसी के दायरे में कवर होंगे।
तो दोस्तों अगला प्रश्न है मेरा, whether registration may be renewed beyond 15 और 20 years? Answer to this question is yes, but भारत सरकार का यह कहना है कि अगर आप 15 साल से पुराना कॉमर्शियल व्हीकल या 20 साल से पुराना लाइट मोटर व्हीकल ओन करते हैं तो ऐसी परिस्थिति में आपको फिटनेस सर्टिफिकेट के चार्जेस देने होंगे और वो फिटनेस सर्टिफिकेट के पीरियड भी निश्चित किए जाएंगे, विच कुड बी ज़्यादा जहां पर, अ, व्हीकल्स की संख्या है उन सिटीज़ में हो सकता है हर 6 महीने बाद आपको फिटनेस सर्टिफिकेट लेना जाना पड़े और फिटनेस सर्टिफिकेट के चार्जेस भी यूजुअल चार्जेस से ऐसी परिस्थितियों में ज़्यादा होंगे। अब देखिए सर, आपका प्रश्न होगा कि ये स्क्रैपिंग की कैसे जाएगी, how scrapping will be done. तो भारत सरकार कह रही है कि a vehicle which will be eligible to be scrap will be de registered, यानी 15 साल पुराना कॉमर्शियल व्हीकल या 20 साल पुराना लाइट मोटर व्हीकल अगर आपने उसका फिटनेस नहीं लिया तो ऐसी परिस्थिति में वो ऑटोमेटिकली डी रजिस्टर कर दिया जाएगा। जब आप ये आइडेंटिफाई कर चुके कि मेरा पर्टिकुलर व्हीकल 20 साल पुराना है या 15 साल पुराना है कॉमर्शियल व्हीकल के केस में, तो आपको एक स्क्रैपिंग यूनिट के पास में जाना पड़ेगा जिसका नाम दिया है रजिस्टर्ड व्हीकल स्क्रैपिंग फैसिलिटी, RVSF। ये एक तरीके के प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट के कॉम्बिनेशन से बनाई गई यूनिट्स होंगी। आप as a registered owner of vehicle अपना व्हीकल लेकर के इस पर्टिकुलर RVSF के पास में पहुंचेंगे, वो आपकी रिलेवेंट डिटेल्स वगैरह लेंगे और RVCF ये वेरीफाई करने के बाद में कि आपका जो व्हीकल रिकॉर्ड है वो उनके डेटाबेस के हिसाब से कोई स्टोलन व्हीकल नहीं है, आपको एक सर्टिफिकेट इशू करेगी कि हाँ आपने ये पर्टिकुलर व्हीकल स्क्रैप करने के लिए हमारे यहाँ पर जमा करा दिया। अब देखिए दोस्तों, will there be any incentives for scrapping के मान लीजिए आप आगे बढ़ करके अपना व्हीकल स्क्रैप कराने जा रहे हैं तो ऐसी परिस्थिति में आपको क्या-क्या लाभ पहुंचाया जाएगा, क्या-क्या लाभ मिल सकता है। तो भारत सरकार कह रही है 4 to 6% of ex showroom price of new vehicle will be given as a discount to the owner by scrapping centre. आप जैसे ही स्क्रैपिंग सेंटर को अपनी गाड़ी देंगे वो आपको एक सर्टिफिकेट देगा, उस सर्टिफिकेट की वैल्यू ये होगी कि आपको 4 to 6% of ex showroom price of new vehicle का डिस्काउंट मिलना संभावित होगा। स्टेट्स में offer a road tax rebate up to 25% in case of personal vehicle and up to 15% in case of commercial vehicle. यानी स्टेट गवर्नमेंट्स को ये कहा गया है, उनके लिए प्रस्तावित है कि वो 15% से लेकर के 25% तक का रोड टैक्स का रिबेट नए व्हीकल परचेज करने पर दे उस पर्सन को जिसने कि अपना ओल्ड व्हीकल स्क्रैप किया है। Manufacturers will be advised to give 5% discount on new vehicles against a scrapping certificate. भारत सरकार ये कह रही है कि आप अगर अपना व्हीकल स्क्रैप करते हैं तो हम मैन्युफैक्चरर्स को भी एडवाइस करेंगे कि वो भी आपको 5% का डिस्काउंट दे। Registration fees which will be applicable on purchase of new vehicle against a scrapping certificate may also be waived or reduced. साथ ही नितिन गडकरी जी ने यह भी कहा है सर कि हम ये भी प्रस्तावित कर रहे हैं या रिकमेंड कर रहे हैं कि जीएसटी में भी कुछ छूट अपना एग्जिस्टिंग व्हीकल स्क्रैप कराने पर, नया व्हीकल लेने पर दी जाए।
सो मैं आशा करता हूं दोस्तों ये पर्टिकुलर वीडियो आपको VehicleScrappagePolicy जो भारत सरकार द्वारा लाई गई है उस पर्टिकुलर पॉलिसी की हाइलाइट्स अवगत कराने में सफल रही हो। यदि आपकी कोई queries हो तो आप मुझे लिख सकते हैं। छोटे-छोटे इकोनॉमिक अपडेट्स लाने का एक पर्पज़ यही है कि भारत में क्या हो रहा है और ये चेंजेस जो हो रहे हैं उनका हम पर क्या प्रभाव पड़ता है, हम उन्हें समझते रहें। मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।